The question says 1.25 milligram of gum arabica whose gold number is 0.25 is added to 50 ml of standard gold sol. What maximum volume in ml of 10% NaCl solution can be added to this gold sol without causing coagulation? हमसे इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि 1.25 मिलीग्राम Gum Arabica को ऐड किया गया 50 ml स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल में। हमें यहाँ पे इस Gum Arabica का गोल्ड नंबर भी गिवन है। हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि 10% परसेंट NaCl का कितना मैक्सिमम वॉल्यूम जो है इसमें ऐड किया जा सकता है गोल्ड सॉल में विदाउट कॉजिंग coagulation. तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे समझ लेते हैं गोल्ड नंबर की डेफिनेशन को। तो गोल्ड नंबर हमारा होता है the minimum mass minimum mass of colloid in milligram. Colloid आप बोल सकते हो या प्रोटेक्टिव कोलॉइड आप बोल सकते हो, that is added that is added to 10 ml of standard standard I'll just write this spelling here again, standard hydro gold sol, hydro gold sol to protect it from to protect it from from coagulation coagulation when 1 ml of 10% NaCl solution is added is added. तो दैट मीन्स जो गोल्ड नंबर होता है वो ये रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि कोलॉइड का कितना मिनिमम मास मिलीग्राम में ऐड किया जाना चाहिए 10 ml standard hydro gold sol में, ताकि इसको प्रोटेक्ट किया जा सके coagulation से जब हम इसमें ऐड करें 1 M L ten percent N A C L solution को। तो यहाँ पे जो गोल्ड नंबर गिवन है वो है Gum Arabica का 0.25, तो that means 0.25 milligram gum arabica, gum arabica इसको जो है हमें ऐड करना चाहिए 10 M L standard gold sol में, स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल में, ताकि हम इसको प्रोटेक्ट कर सकें जब इसमें एक M L ten percent N A C L add किया जाए तो इसका coagulation ना हो। इसके लिए अब हमें यहाँ पे कितना हम Gum Arabica ऐड कर रहे हैं, हम कर रहे हैं 1.25 mg, हम कर रहे हैं 1.25 mg। तो अगर हम यहाँ पे निकालें तो जो हमें मास गिवन है वो है 1.25 mg, और जो गोल्ड नंबर है इसका वो है 0.25 mg। तो दैट मीन्स हम यहाँ पे टोटल 5 टाइम्स जो है गोल्ड नंबर वो एक्स्ट्रा यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। तो 5 टाइम्स अगर हम गोल्ड नंबर एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं तो हम 5 टाइम्स ज़्यादा स्टैंडर्ड गोल्ड सोल में उसको ऐड करेंगे। तो दैट मीन्स जो 1.25 mg Gum Arabica है, मैं यहाँ पे इसको नीचे मेंशन कर देती हूँ, Gum Arabica, ए यहाँ पे हम कैपिटल कर देते हैं, अरेबिका, ये ऐड की जा रही है, ये ऐड की जानी चाहिए 50 ml स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल में। हम अब सभी को जो है यहाँ पे 5 से इंटू कर रहे हैं स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल में, क्योंकि रेशियो तो वही रहेगा। और इसको coagulation तब तक प्रोटेक्ट हो सकता है जब तक इसमें हम ऐड करेंगे 5 ml maximum 10% NaCl solution. अब हमें यहाँ पे 1.25 mg Gum Arabica ही दी हुई है और उसको हम ऐड भी कर रहे हैं 50 ml स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल में, और हमसे पूछा जा रहा था कि कितने ml मैक्सिमम हम 10% NaCl इसमें ऐड कर सकते हैं, तो इसका आंसर होगा 5 ml। इसको आप इस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हो कि 0.25 मिलीग्राम Gum Arabica जो है वो ऐड की जा रही है 1 ml में, तो 1.25 mg Gum Arabica कितने में ऐड की जाएगी, तो उससे भी आंसर आएगा आपका 5 ml। So I will just conclude it here now. I'll just write this at the end that the above explanation, above explanation is required answer, required answer, answer. I hope you understood the explanation. Thank you.